खट्टी मीठी चटपटी ठंडी ठंडी कच्चे आम की चुस्की जो आपको बचपन की याद दिला देगी। बचपन में हमने कई तरह की चुस्की खाई है। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ कच्चे आम की यानी कच्ची केरी की बहुत ही मज़ेदार सी चुस्की। बहुत ही आसान सी रेसिपी है, बहुत ही सिंपल है, आप इसे ज़रूर से ट्राई कीजिए। मैं वर्षा भावसार, Rasoi Ghar में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए फ्रेंड्स, बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर तीन कच्चा आम लिया है, यानी मैंने यहाँ पर कच्ची केरी ली है। इसे मैंने अच्छे से धो लिया है। अब धोने के बाद मैंने इसका छिलका निकाल दिया है और छिलका निकालने के बाद मैंने इनके पीस कर लिए हैं। अब हम इसे डाल देते हैं किसी बर्तन में और अब हम इसमें डाल देते हैं पानी। तो पानी बहुत ज़्यादा नहीं डालें, मैंने यहाँ पर एक से डेढ़ कप पानी का यूज़ किया है। बस हमारी केरी डूब जाए उतना ही हमें यहाँ पर पानी डालना है। अब इस बर्तन को हम रख देते हैं गैस पर। गैस का फ्लेम हाई कर देते हैं और केरी को अच्छे से पका लेंगे। केरी को हम तब तक पकाएंगे जब तक ये अच्छे से सॉफ्ट नहीं हो जाती। तो अगर हाई फ्लेम पे पका रहे हैं तो कुछ कुछ देर में इसे हिलाते रहिए ताकि केरी जो है नीचे चिपके नहीं। तो इसे पकने में बहुत ज़्यादा समय नहीं लगेगा, लगभग चार से पाँच मिनट में केरी जो है हमारी अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगी। तो एक केरी के पीस को हम चेक कर लेते हैं। आप देख सकते हैं केरी अच्छे से दबने लगी है, यानी बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी है। तो अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं और इसे नीचे उतार लेंगे। और नीचे उतारने के बाद हम इसे पूरी तरह से ठंडा कर लेंगे। जब ये पूरी तरह से ठंडी हो जाएगी ना, इसके बाद ही हम इसे मिक्सी जार में डाल के पीसेंगे। तो अब आप देख सकते हैं केरी हमारे यहाँ पर बहुत अच्छे से ठंडी हो चुकी। तो अगर आप कम पानी में केरी को पकाएंगे ना तो केरी बहुत फटाफट से पक जाएगी। तो चलिए अब हम इसे डाल देते हैं मिक्सी जार में। तो फ्रेंड्स, बहुत ही बढ़िया एकदम खट्टी मीठी चुस्की हमारे यहाँ पर बनने वाली है और बच्चों को तो ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी, क्योंकि ऐसा जो फ्लेवर है ना गर्मियों के दिनों में बच्चों को बहुत ही अच्छा लगता है। और अब हम इसमें डाल देते हैं एक कप पानी और इसी के साथ हम यहाँ पर डाल देंगे कुछ पत्तियाँ पुदीने की। यहाँ पर मैंने फ्रेश पुदीना लिया है, अगर आपके पास पुदीने का पाउडर हो तो उसका भी यूज़ कर सकते हैं। एक चम्मच मैं यहाँ पर डाल रही हूँ भुना हुआ जीरा और इसी के साथ हम यहाँ पर डाल देते हैं थोड़ा सा काला नमक, लगभग आधी छोटी चम्मच, और आधी छोटी चम्मच ही मैं यहाँ पर सफ़ेद नमक डाल रही हूँ। और इसी के साथ मैं डाल देती हूँ आधा कप चीनी। तो फ्रेंड्स, जो चीनी है ना आप अपने स्वाद अनुसार मैनेज कर लीजिए, एक बार इसे टेस्ट कर लीजिए। अगर चीनी कम ज़्यादा लगती है तो आप यहाँ पर घटा बढ़ा सकते हैं चीनी को। तो जार का ढक्कन लगा देते हैं और इसे एक बार अच्छे से पीस लेंगे। तो हमें यहाँ पर बिल्कुल इसे महीन पीसना है, कोई भी बड़े पीस इसमें नहीं रहना चाहिए। तो फ्रेंड्स, बहुत ही आसान सी रेसिपी है, एकदम सिंपल सी है और बहुत ही आसान है इसे बनाना। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इतना महीन मैंने इसे रखा है, कोई भी बड़े पीस इसमें बिल्कुल भी नहीं है। तो चलिए अब हम इसे दो पार्ट में डिवाइड कर लेते हैं। तो आधा मैं एक बाउल में निकाल लूँगी, क्योंकि हम यहाँ पर दो कलर वाली चुस्की बना रहे हैं ना, इसीलिए।
तो ये देखिए, आधा मैंने एक बाउल में निकाल लिया है और आधा मैंने इस जार में रहने दिया है। अब जो मैंने बाउल में निकाला था ना, इसके अंदर हम डाल देंगे थोड़ा सा ग्रीन फ़ूड कलर। तो मैं यहाँ पर जेल फ़ूड कलर का यूज़ कर रही हूँ। अगर आपके पास लिक्विड में हो या फिर पाउडर फॉर्म में हो तो उसका भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए, बस एक ड्रॉप हम इसके डाल देते हैं इसके अंदर। तो फ्रेंड्स, कई लोग कलर को अवॉइड करते हैं, यानी फूड कलर खाना पसंद नहीं करते हैं। तो अगर आप भी फूड कलर का यूज़ नहीं करना चाहते हैं तो इसे स्किप कर दीजिए, केवल सिंपल ही रहने दीजिए, इससे टेस्ट में कोई भी अंतर नहीं आएगा। केवल दिखने में अच्छे लगे, इसीलिए मैं यहाँ पर फूड फूड कलर का यूज़ कर रही हूँ। तो चलिए अच्छे से मिक्स हो चुका है और कितना बढ़िया सा इसका कलर आ चुका है। तो चलिए फटाफट से अब हम यहाँ पर कुल्फ़ी को सेट कर लेते हैं। तो चुस्की बनाने के लिए यहाँ पर मैंने इस तरह से मोल्ड लिए हैं, मार्केट में इजीली मिल रहे हैं। तो इसके अंदर मैं पहले बिना कलर वाला पेस्ट डाल देती हूँ। तो अभी हमें इसे आधा ही भरना है क्योंकि आधा हम यहाँ पर कलर वाला भी यूज़ करेंगे। और अब जो हमने ग्रीन कलर बना के रखा था ना, आधा हम ग्रीन कलर से इसे फिल कर देते हैं। तो बढ़िया सी कलरफुल चुस्की हमारे यहाँ पर बनने वाली है। तो फ्रेंड्स, ये खाने में तो टेस्टी है ही सही, साथ ही गर्मियों में होने वाली परेशानी जैसे कई बार लू लग जाती है ना, उसके लिए भी बहुत ही उपयोगी है। तो आप फ्रिज में से बना के रख लीजिए और दिन के समय में आप खाइए या बच्चों को दीजिए। तो अब मैंने यहाँ पर इस तरह से एक फॉइल पेपर लिया है। तो कुल्फ़ी वाले मोल्ड को हम इससे पूरा कवर कर देंगे और इसके ऊपर मैं एक रबर बैंड लगा देती हूँ ताकि इधर उधर खसके नहीं। और एक चाकू ले लेते हैं और चाकू से बीच में इस तरह से होल कर देते हैं क्योंकि अभी हमें यहाँ पर आइसक्रीम स्टिक लगानी है ना। तो फ्रेंड्स, आप मेरी ये रेसिपी कौन सी सिटी से देख रहे हैं, यानी आप मुझसे कहाँ से जुड़े हुए हो, प्लीज़ कमेंट करके मुझे ज़रूर से बताइए। आप सभी के कमेंट जो है मुझे बहुत ही मोटिवेट करते हैं। तो यहाँ पर देखिए सभी स्टिक मैंने इस तरह से लगा दी है। तो अब हम इसे फ्रीज़र में सेट करने के लिए रख देंगे लगभग आठ से दस घंटे के लिए। तो जो बचा हुआ पेस्ट है ना, इसे भी मैं इसी तरह से चुस्की के मोल्ड में डाल देती हूँ। तो अभी मैं यहाँ पर इसे सिंपल एक कलर की ही बना रही हूँ। तो जिस तरह से मैंने दो कलर की बनाई है, तो आप चाहे तो एक कलर की बना सकते हैं, दो कलर की बना सकते हैं या फिर तीन कलर की भी बना सकते हैं। तो चलिए अब हम इसे फटाफट से फ्रीज़र के अंदर रख देते हैं ताकि ये अच्छे से जम जाए। तो आठ घंटे हो चुके हैं, आठ घंटे के बाद मैंने इसे बाहर निकाल लिया है। तो अब हम ये रबड़ बैंड को निकाल लेते हैं और इसी के साथ जो हमने फॉइल पेपर लगाया हुआ था ना, इसे भी हटा देते हैं। तो आप देख सकते हैं ना फ्रेंड्स, कितने अच्छे से सेट हुई है, बहुत ही बढ़िया सी हमारे यहाँ पर चुस्की बनकर तैयार हुई है। तो अब मैंने यहाँ पर एक बर्तन में नॉर्मल वाटर लिया है। तो इसके अंदर हम ये चुस्की वाला मोल्ड रख देते हैं और कुछ देर इसी के अंदर छोड़ देंगे। इसके बाद हम इस चुस्की को बाहर निकालेंगे। तो वाह, आप देख सकते हैं ना कितनी कलरफुल लग रही है और बहुत ही बढ़िया सी ये सेट हुई है। तो इसी तरह से बाकी बची हुई चुस्कियाँ भी हम बाहर निकाल लेंगे। तो फ्रेंड्स, आज की रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताइए और अगर रेसिपी पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही अगर आप मेरी सभी रेसिपीज इंग्लिश में देखना चाहते हैं तो वर्षा भावसार रेसिपीज़ पे विजिट कीजिए और अगर फेसबुक पे देख रहे हैं तो मेरे फेसबुक पेज Rasoi Ghar को ज़रूर से फॉलो कीजिए। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।